तो जय हिंद, नमस्कार। बात करेंगे SSC भर्ती 2015 के बारे में। तो मैंने जिस दिन कोर्ट की हियरिंग थी बाईस अगस्त, उस दिन मैं कोर्ट की वेबसाइट पर चेक करा था, लेकिन उस दिन कोर्ट की वेबसाइट नहीं चल रही थी। लेकिन जो आर्डर आया था बाईस तारीख को, बाईस अगस्त को, उस आर्डर में क्या लिखा है और तो क्या आपकी जो SECOND LIST है वो चुनाव के पहले जारी कर दी जाएगी, तो ये सभी चीज़ें आर्डर में लिखी गई हैं। तो मैं आपको आर्डर दिखा दूँगा। तो उससे पहले आपको क्या करना है कि आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पर अगर आप लोग नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे आपको SSC GD भर्ती से जुड़ी कोई भी अपडेट हो तुरंत तक आप तक पहुंच जाए। देखिए, सपोर्ट करोगे तभी आप लोग केस जीत पाओगे, अदरवाइज तो आप लोग केस नहीं जीत पाओगे। 2011 वाला आप, आप लोग केस हार चुके हो, लेकिन आपको कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जाने का एक रास्ता है। अब ऐसा ना हो कि 2015 वाला भी केस हार जाओ, उसका भी सुप्रीम कोर्ट जाने का रास्ता ढूंढने लगो, 18 वाला भी केस हार जाओ, उसका भी सुप्रीम कोर्ट का रास्ता ढूंढने लगो। तो आप लोग हमारा सपोर्ट करो, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा दूर तक सदो बड़े बड़े नेताओं तक, गृह मंत्री है जैसे मंत्रालय, जहाँ तक आवाज़ पहुँच सकती है वहाँ तक मैं पहुँचाता हूँ आपकी, ठीक है। तो लेकिन जो निष्कर्ष निकलता है वो आपको तुरंत मैं बताता हूँ, ठीक है। वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, आपसे ये रिक्वेस्ट है, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं। ये है, पहले मैं आपको दिखा दूँ कि ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया था ये, ठीक है। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं, देखा दिखाते हैं आप। तो आपको क्या करना है, ये लिंक है डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल दिया गया है, टेलीग्राम चैनल पे ये लिंक दिया गया है, ठीक है। उत्तराखंड हाई कोर्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पे जो फिलिंग नंबर आपका है दस थ्री नाइन है और ईयर जो है 2023 सेलेक्ट करना है। उसके बाद कैप्चा को फिल कर देना है। तो जैसे हम लोग कैप्चा को फिल करेंगे, टोटल नंबर आप केस जो है वो दो दिख जाएंगे। तो किस केस पे आपको क्लिक करना है, तो ये जो पेंडिंग दिखा रहा है तो यही हमारा केस है, यही यहाँ पे क्लिक करना है। तो व्यू मोर पे क्लिक करेंगे तो केस की जो पूरी हिस्ट्री आपको दिख जाएगी, ठीक है। ये मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, ऐसे कोई दिखाता नहीं है। हालांकि मैं आपके साथ बहुत दिनों से सपोर्ट कर रहा हूँ, 18 का है, जो भी वैकेंसी आती है सभी का मैं सपोर्ट करता हूँ। बस आप लोग मेरा सपोर्ट करिए, आपके सपोर्ट की वजह से मेरे 4000 घंटे का वॉच टाइम जो आज पूरा होने वाला है। तो इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि बहुत दिक्कत हो गई इन चैनल पे। तो ये है, तो जो नेक्स्ट हियरिंग जो आपकी लगी है वो 25 सितंबर लगी है, मतलब कि नौवें महीने में आपकी जो है वो नेक्स्ट हियरिंग लगी हुई है। और देखते हैं 22 अगस्त को सुनवाई थी, 22 अगस्त वाले आर्डर में क्या लिखा है, क्या मतलब कि जो honourable justice Manoj Kumar Tiwari, honourable mister justice Pankaj Purohit ji थे, उनकी बेंच में डिवीजन बेंच पे ये मामला था उधम सिंह नागर के नाम से, ठीक है। और जो पच-, जो 22 तारीख को तो सुनवाई हुई थी उस आर्डर में क्या लिखा गया वो आपको मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले नीचे आओगे यहाँ पे, तो ये चीज़ अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लेना। तो नीचे आओगे, नीचे आओगे, ये आप लोग देख सकते हो कि 22 तारीख को आपकी डेट लगी थी, ठीक है। तो नेक्स्ट जो डेट लगी वो 25/9/2023 लगी है। और उसके नीचे हम लोग आएंगे तो ये देखो 22 तारीख का जो आर्डर है, तो व्यू पे क्लिक करोगे आर्डर जो है डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो हमने व्यू पे क्लिक किया और ये आर्डर जो है वो डाउनलोड हो चुका है।
ये अब आर्डर जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये आर्डर पूरा है इंग्लिश में, ठीक है। तो इंग्लिश में तो समझाने में और समझने में बहुत दिक्कत हो जाएगी, बहुत टाइम लग जाएगा। इसी आर्डर को मैंने ट्रांसलेट किया हिंदी में, तो उसको मैं पीडीएफ फाइल ओपन करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये आपकी सुविधा के लिए मैंने इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर लिया है, तो जिससे सभी बच्चों को समझ में आया, क्योंकि बच्चों को इंग्लिश किसी को आती है किसी को नहीं आती है। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, इसका जो ट्रांसलेशन है हिंदी में वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया हूँ मैं। तो टेलीग्राम चैनल सरकारी नौकरी अपडेट नाम से जाकर जुड़ जाना, ठीक है। तो अब इसमें जो है मैं आपको पढ़ पढ़ के एक एक लाइन समझा देता हूँ। अपीलकर्ता की ओर से यह तर्क दिया गया है कि कुल 710 रिक्तियाँ निर्धारित की गई थी, जिसमें से 317 उत्तराखंड आरक्षित है, सीमावर्ती जिले से संबंधित उम्मीदवार लिए गए। या आगे तर्क दिया गया है कि 300 जो 17 रिक्त भरे जा चुके हैं वो और सभी अभ्यर्थी चयनित हैं, विभिन्न सीमा रक्षक बलों में सेवानिवृत्त हैं। अपीलकर्ता के विद्वान वकील ने भरोसा किया है द्वारा जारी पत्र दिनांक बारह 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 दो हज़ार उन्नीस पर अवर सचिव गृह मंत्रालय अध्यक्ष स्टाफ को भारत सरकार चयन आयोग का तर्क है कि कोई नहीं उत्तराखंड के लिए निर्धारित पद शेष है। मतलब कि जो अपील करता है उन्होंने कहा है कि 710 जो पद है वो मतलब कि खाली हैं, लेकिन जो सरकारी वकील थे, जो मतलब कि सरकार की तरफ से वकील दलीली कर रहे थे, उनका तर्क है कि कोई नहीं उत्तराखंड के लिए निर्धारित पद शेष है अधूरा। हालांकि कुछ प्रतीत होता है कि उक्त पत्र में स्पष्टता जैसे कि भाग में भाग में है, उक्त पदों पर कोई रिक्त उपलब्ध नहीं। मतलब ये सरकारी वकील का कहना है, ठीक है। जो मतलब कि 22 तारीख को डेट लगी थी उसका ये बयान है, ठीक है। आप लोग देख रहे हो चयन वर्ष दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार तेरह में हुआ। हालांकि 2015 की दूसरी छमाही में कहा गया है, पत्र में कहा गया है कि रिक्त पद रिक्त है, मतलब कि रिक्त पद जो है वो रिक्त है, आगे बढ़ाया गया है। यह कथन प्रकट होता है कि विरोधाभासी होना है, ठीक है। ये गृह मंत्रालय में समक्ष पदाधिकारियों को बताया, गृह मंत्रालय ने पूरक हलफनामा दाखिल किया, ठीक है। और तीन सप्ताह के भीतर उपरोक्त पहलू को स्पष्ट करने का मामला दिया। तो गृह मंत्रालय जो मतलब कि वकील है गृह मंत्रालय के, उन्होंने उनसे कहा गया है, मतलब हाई कोर्ट के जज ने कहा है कि अगर आप ऐसे कह रहे हो तो एक आपको हलफनामा जारी करना पड़ेगा और कि पद नहीं खाली है। ये तीन सप्ताह का समय दिए गए, ठीक है। तीन सप्ताह का मतलब जो आपकी डेट लगी पच्चीस तारीख को, तो उसी हिसाब से तीन सप्ताह का समय दिया, उसी दिन से तो पच्चीस पच्चीस सितंबर को दस्तावेज देना है। तो अब ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, प्रतिवादी के लिए विद्वान वरिष्ठ वकील ने हमारा ध्यान निहित दस्तावेज़ की ओर आकर्षित किया है। अपील के पृष्ठ साठ में जो एक संशोधित है कि सामान्य भर्ती हेतु योजना केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में कांस्टेबल जो रिक्तियों के आवंटन से भी संबंधित है। ऐसे दस्तावेज़ के आधार पर यह तर्क दिया जाता है कि सीमावर्ती ज़िले से संबंधित उम्मीदवार है से अधिक 20 प्रतिशत रिक्त का हकदार को आवंटित 60 प्रतिशत रिक्ति से ऊपर जनसंख्या अनुपात के आधार पर उत्तराखंड मतलब कि जो भी है दाखिल किए जाने वाले पूरक शपथ पत्र उक्त पहलू पर स्टेप मतलब कि स्पष्टीकरण हो गया। यह दिया गया है कि रिक्तियाँ आरक्षित हैं, सीमावर्ती ज़िले रिक्तियों के अतिरिक्त हैं, किसी विशेष जनसंख्या के आधार पर आवंटित किया जाता है। राज्य इस मामले को दिनांक पच्चीस नौ दो हज़ार सूचीबद्ध किया है, ठीक है। तो इस मामले को जो है 25 तारीख को इसकी जो फाइनल सुनवाई हो सकती है, ठीक है, क्योंकि सरकार के वकील से ये भी बोल दिया गया है कि आप जो है एफिडेविट दाखिल करो अगर रिक्त खाली नहीं है तो। एक ये बड़ा पॉइंट है, हो सकता है एफिडेविट ना दाखिल पर कर पाए सरकारी वकील और आपकी जो SECOND LIST है वो 25 तारीख को ही जारी कर दी जाए। तो चैनल के साथ जरूर जुड़ जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जैसे ही तो SECOND LIST आएगी तुरंत ही आपको अपडेट मिल जाएगी, क्योंकि SECOND LIST आएगी तो कोर्ट की तरफ से आएगी, ये सरकारी मतलब वेबसाइट पे नहीं आएगी। तो किसका किसका नाम होगा, कौन कौन क्या क्या प्रोसेस होगा, वो सभी चीज़ मैं बता दूंगा, ठीक है। तो सपोर्ट करिए, 25 तारीख का इंतजार करिए। जैसे साथ तो 25 तारीख आएगी मैं लाइव आऊँगा, उसी दिन साथ बताऊँगा कि SECOND LIST का प्रोसेस क्या क्या है। तो ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और एक प्यारा सा कमेंट जरूर कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।